हलो दोस्त बधाई और कंगुरिचुलेशन जो कंडिडेट ने रेल्वे लाइब चैनल पे फर्स्ट सत्रह अठारा घंटे में किसी वीडियो को पचास के यानि 1.5 लाख भीउ दिया है 2021 के बाद लेकिन यह वीडियो क्या था इसको आप समझेंगे तो यह वीडियो था आपक पे कमिशन से समझें जिसमें एनलाइसिस डिटेल था कि कम से कम 1.19 आपको मिनमूम फिटमेंट फेक्टर मिलेगा आठवे पे कमिशन में तो अब लगों का सवाल आगया कि यह जिलेवी की तरह तेड़ा है और लोगों का सवाल देखिएगा कि जिलेवी वाला समाचार यान कोई पॉजेटिव कोमेंट हो तो उसका जवाब भी पॉजेटिव मिले तो वो समझ में आ जाए कुछ लोगों को हलाकि अभी कठीन लग रहा है क्योंकि सब को पता है कि पे कमिशन का कोई गठन नहीं हुआ है ओल्ड पेंसन के लिए कोई बात नहीं कर रहा है लेकिन इसके पहले आप जाएंगे फ्लैस बेक में फ्लैस बेक में जाएंगे तो दो गवर्मेंट के में अभी दवेदार हैं जो सरकार बना सकते हैं वो बीजेपी और इंडिया जो पांच साल के लिए बहुत कुछ बदलावाने वाला है कैसे क्योंकि सीट सेरिंग आप जानेंगे 240 या 292 इधर की तरफ है और इधर 99 और 233 इधर है लेकिन यह संख्या 72 से बहुत दूर और बहुत आगे कोई नहीं है यानि अगर उपर से उट नीचे गिरा पहाड से तो जो नीचे है वो उपर हो जाएगा और जो नीचे वाला किसी को अपने साथ ले लिया तो वो उपर हो जा इंसन और अगली बीर बहुत काम करने वाला है कैसे करने वाला है जो मैंने वीडियो में बताया था कि 18,000 वाला बेसिक कम से कम 34,000 होगा मैंने मीनिमम भीटमेंट फेक्टर की बात किया था और वो किस अधार पे किया था पूरा एनिलाइसिस डिटेल किया मैंने उसके डिट परचारी उनियन नेशनल बगेरा से सारा डाटा आने लगा उस डाटा को देखा उस डाटा में हमने सारी चीजे के कंडिशन देखा कितना महंगाई है कितना पोस्ट खाली है कितना डाटा है एलेक्शन कमिशन का आपने रिजल्ट देखी लिया उसके अलावा भी हमने जो दिटेल में भरा, वो उसको में फोर्थ के फेक कमिशन, फिफ्थ के मिशन, सिक्स, सेबन, सब को देखा, सब को देखने के बाद मैंने एक डिसाइड किया था कि 1.89 आगा, कोई कहा रहा है कि 1.89 से कम भी आ सकता है, ज्यादा भी आ सकता है, तो पॉसिबल है, थोड़ा आसपास में होगा, मेरा कल्कुलेशन यह बता रहा था कि 1.80 से लेके 1.95 के बीच में कहीं न कहीं आपको फिट्वेंट पैक्टर मिलेगा, और यह भी मैंने उस विडियो में बोला था, कि किसी भी पोस्ट, जैसे लेबल 1 की अभी हम यहां बात कर रहे हैं, लेबल 1 में जादा हो सकता है, लेबल 2 में कम हो सकता है, लेबल 3 में जादा हो सकता है, यह अलग-अलग पोस्टों के लिए अलग-अलग हो सकती है इसमें कोई वो बुझाइश नहीं है लेकिन एन कलकुलेशन को नखादने वाले के लिए कैसे समझाना है तो उसको मैं आपको ले के आता हूं थोड़ा कहानी पर कहानी क्या है यह आप समझिएगा एक बैलूम चकोई थी रिजर्स जनरी सोशल साइंस सोशल साइंस से बैलूम टू 2014 में है उसमें इसका हेडिंग पाली देखिएगा हेडिंग काली देखना है और अगर यह 2014 में खली एक चीज़ जोड़ दीजिए यहाँ पे 10 साल जोड़ दीजिए तो यह होता है 2024 में और 2024 का अगर यह जनरी प्रभलिस होगा तो इसमें हम जो बात करेंगे न इसमें अगर हमने यह बात करेंगे तो आगे वाला में भी मिलेगा यह कैसे तो देखिए आपको वीडियो में दिखाते हैं कि 2014 में हुआ क्या था कि जो बोट बढ़ रहे थे वो यूथ बोट का था यूथ बोट जिसकी मुदा क्या है समझिएगा वो में वीडियो में आपको दिखाने वाला हूँ यूथ बोट का मुदा है पे कमिशन चाहिए जो जो जोब में है उनको पे कमिशन चाहिए जो जोब करके रिटार्चर कर गए हैं उनको पेंसन चाहिए हलाकि उनके फैमिली वाले इन्वाल्व होते हैं यानि अपने पापा का आपका पेंसन आ रहा है तो यूथ का ही इसमें इंटरफेस होता है और अगनीबीर को तो चार साल का जुन-जुना मिल गया है वो सबकुत खतम है अब एलेक्शन हो चुका है, रिजल्ट आ चुकी है अब रिजल्ट के बाद जो हकिकत है उस पे वीचार होता है, डिसकर्शन होता है तो आपका एद पेंसन आता हुआ दीख रहा है जब 2014 में बीजेपी के सरकार भनी थी तो इस जनरिस्ट के हिसाब से देखिएगा पिछले चार साल का डाटा है मतलब चार एलेक्शन का कहें पांच गुना चार, बीस साल का डाटा है और बीस साल में आपने समझा होगा एक पैटर्न में कि पहले जो बोट पढ़ते थे उसमें बोट का परसेंटेज लगभग लगभग पांच से छे परसेंट बढ़ा है लेकिन जो 2014 में जो बोट यंग बोटर का था जो अठारा सा पचीस साल है जो जो जोब सबसे पीक पिरियेड पे सर्च करता है उसकी परसेंटेज करीब 55 से लेके अर्शर 13 परसेंट के आसपास बढ़ गई यह जिसका मैं 55 कर रहा हूँ तो 13 परसेंट बढ़ गई जहां कि नेशनल बोटर की पांच परसेंट बढ़ा 13 परसेंट बढ़ा और आपको पता है 35 से 38 परसेंट कोई भी पार्टी इंडिया का भोट ला लेगा उसका सरकार बन जाती है और यह 13 परसेंट उसका कीतना परसेंट है करीब करी 30 परसेंट के पलास में है यानि 30 परसेंट भोट जितना मिलता है उतना किशी का अगर बढ़ गया तो समझ सकते हैं क्या हो सकता है कुछ भी हो सकता है तो कुछ भी हो सकता है तो इसमें क्या है अभी और आगे नीचे क्रेक्शन में आऊँगा अभी इसके बाद भी UP के चुनाओ है दोजार सताइस में बिहार महरास्टा का एकदम बिल्कुल अप्तेयारी पे है और अस्टेटों का भी होगा लेकिन ये बिहार महरास्टा यूपी तीनों को अगर किसी भी पार्टी की सरकार आ जाए तो समझते हैं लोग सभा तो नहीं एफेक्टेड होगा राज सभा बहुत लार्जली एफेक्टेड होता है उसके बाद कुछ दिनों बाद बंगाल भी आएगा लेकिन अभी अंती डाज की बात कर रहा है तीनों राजे से अगर किसी भी सरकार ने अच्छा पहुन परमेट कर लिया जैसे मैं बात कर लूँ कि यूपी की ये भी बात हो गई ये कम से कम आपको दस या पांच या आठ सीटे राजसभा का दे जाएगा या नहीं दे जाएगा क्योंकि इनकी 115 या 118 कुछ विदायक भी है विदायक और इनके चुनाओ होता है तो इन सब जीजों का वोट में अंतर पड़ता है सब को जूडता है राजपती चुनाओ होता है तब ही जूडता है तो ये सब मेक्टर है लेकिन यहाँ पर बात करेंगे तो इसमें आपको मोटा मोटी देखा कि 13% वोट बढ़ा था उ अगर उसी तो मैं 2004 में कहिए गया तो कॉंग्रेस का घट के 26 हो गया ये 22 हो गया ठीक है यूथ का बात करेंगे तो इूटल वोट का तो इूथ की बात कर लेते हैं पहले यूथ वाला हम बात कर रहे थे तो यहाँ बीजेपी के 27% कॉंग्रेस को 26% मुकाबला बराबर का था 2004 में आया 27 और 23% हो गया कॉंग्रेस थोड़ा एज पे चला गया 2009 में 28 और 20 बीजेपी डाउन हो गया और सरकार दोनों बार कॉंग्रेस की बनी लेकिन जैसे ही 2014 आया कंडिशन रिभर्स हुआ 28 वाले 20 हो गया और 20 वाले 30 हो गया 10% का भोट सिधा सिधा बीजेपी को पैदा हुआ और 8% कॉंग्रेस का नुक्सान हुआ इसी के कारण कॉंग्रेस की सरकार क्या उनकी सीटे 50 से नीचे हो गई और आपका वीजेपी का बहुत उपर हो गया है 2024 का यही कंडिशन में जुडा रहा हूं कि 2024 का जो चुना हुआ है उसने कॉंग्रेस करीब करीब 12 या 13 क्रों गोट से 19-20 क्रों गोट तक कहुँच गया है अगर 5-6 क्रों गोट और आ गये तब समझे कि गवर्मेंट जो इधर की है वो उधर हो जाएगी और एक गोट 2-4-5 साल में ही बढ़ते हैं एक साल में अपने आप नहीं बढ़ जाता मेनत लोग करते हैं पार्टिया चाहे बीजेपी की सरकार बनी थी ओ भोट यूपी आपका एक्जामपल है जिसमें हमने बता दिया कि 39 और 32 या 33 बीजेपी का है 39 समाझवाती पाटी का जो आपको दिखा रहा है कि गोवर्मेंट के उपर परेसर है और वो परेसर क्या करेगा तो जो आपकी इंडिया की मांगे है उसको क्या करेगा काट करेगा कट करेगा हो सकता है ओल्ड पिंसन या अगनी बीर या पेक हमिसन को डाइरेक्ट उसके तरीके से नहीं दे जैसा कि इंडिया ने कहा है उसको बदलाव करके दे सकता है और बदलाव करने के क्या है हो सकता है इंडिया गवर्मेंट करे या पॉजेटिव नीज जाएगा ये भी एक फेक्टर है ओल्ड पेंशन के लिए कॉंग्रेस ने कई अपने अस्टेट गर्रमेंट में हिमाचल परदेश और पंजाब और राजथान में भी साहित लागू कर दिया था तो ये ओल्ड पेंशन वाला भी बीज़ेपी के लिए अटर्नेटिव ओल्ड पेंशन नहीं है एड पेंशन की बात जो रही है ये आपने देखा है पूरी डाटा मैंने दिखाया है कि ओल्ड पेंशन में कहीं भी छूट नहीं मिला है हर बार 2018-96-96 और आगे में 26 ये सारा पेंशन दर साल में लागू हुआ है अगर बीजेपी सरकारी इस भारकरति है और 16 में तो लागू की थी अगर 26 में नहीं लागर करेगी तो इसके आसपास जो एलेक्शन आएंगे उथ में यूथ क्या करेगा या जुवा क्या करेगा समझ सकते हैं कुछ नो कुछ तो करेगा है अगर ऐसा नहीं होता है तो दूसरा फेक्टर तो आपको जानी रहे हैं कि अगर ये चीज़ तो होता है BJP नहीं करता है तो NDA में अकेला 292 सीट जो है उसमें से आपका J.U. का भी है आप जानते ही है चंदरबाभू नाइडू का TDP भी है और भी पाटियों का है महराष्टा में सीवसेन और इदनल सीवसेन जिनके पास और इदनल उनकी तीरधनुस निसान है उनके पास भी 5 सीटे है और बहुत सारी पाटियों के पास कुछनों कुछ सीटे है ओ सीटे कहीं ने कहीं अगर छटेगी और छटकेगी तो अगला इंडिया का आएगा तो इंडिया का तो एजेंडा में ही था कि ये करना है तो अभी ये नहीं सोचिए कि जो हो रहा है हाला कि हम मैं अभी भी बता रहा हूँ हम लोग government formation के लिए हमें ज़्यादा नहीं बात करने चाहिए जो job की बात करते हैं उनको job पे focus करना चाहिए जो विदार्ती है उनको पढ़ने को focus करना चाहिए लेकिन विदार्ती के पढ़ने का जो महौल में अगर कोई बाधा उत्पन आता है तो जो government उनको support करेगा उसको तो support हो करेंगे simple सी बात है तो उमीद है कि जो हमने आपको यह basic बताया था कि 18,000 वाला 34,000 होगा एक साल भी नहीं तो 2026 तक आते आते पुछ न्यूज आएगा ही और 26 नहीं आएगा तो 27 में अपने आप बहुत बड़ा बदलाव जाएगा देख लीजेगा क्योंकि यह मूत का है यूत का 2 से 5 परसें वोट बदलना पूरी government के बदलने के बराबर है चाहे government Congress की हो चाहे इंडिया की हो चाहे BJP की हो या किसी का भी हो हर स्टेट में देखा है और यह परेसर है इसलिए समझेए पुछ न्यूज जल्दी आएगा थैंकी तरने बाद